नमस्कार। आप जॉब के लिए जा रहे हो, आप बिजनेस के लिए जा रहे हो, आप समाज की मीटिंग के लिए जा रहे हो, या आप राजनीति की मीटिंग के लिए जा रहे हो, इंप्रेशन लोगों पर पड़ना बहुत जरूरी है। आपका इंप्रेशन लोगों के ऊपर ऐसा होना चाहिए कि जब आप वहां जाए तो लोग देखें कि यार कौन आया वाकई में। First impression is the last impression. Impression ऐसा होना चाहिए कि आपके जाने के बाद भी लोग आपको याद करें और आपके आने से पहले भी लोग आपको याद करें। तो ऐसा बेस्ट इंप्रेशन लोगों के ऊपर कैसे बनाए कि लोगों के दिलों में अपनी छाप छोड़ दे। एक good impression, एक अच्छा प्रभाव, एक अच्छी छाप आपको लोगों के दिलों में छोड़नी है तो आपको यह करना होगा। कुछ ऐसी बातें हैं जो आपको जाननी होगी और वो बातें क्या हैं ये देखिए। नंबर वन, आप जिस जगह जा रहे हो वहां की सिचुएशन को जान ले पहले। आप किसके लिए जा रहे हो? बिजनेस मीटिंग के लिए जा रहे हो, आप समाज की मीटिंग के लिए जा रहे हो, या आप अपने कोई छोटा मोटा लेक्चर देने जा रहे हो, अपने दोस्तों के बीच में जा रहे हो, कहां जा रहे हो वहां की सिचुएशन आपको पता होनी जरूरी। अगर वहां की सिचुएशन आपको पता होगी तो आप अच्छी तरह से बोल पाओगे। आपको किस जगह क्या बोलना है आपको नॉलेज होगा। वरना आप बिजनेस की जगह जा रहे हो, उस जगह का आपको पता ही नहीं रहा, आपको तुरंत बोलने के लिए कहोगे तो आप नहीं बोलने नहीं बोल पाओगे। वो जो इफेक्टिव आप बोल सकोगे वो नहीं बोल पाओगे। क्यों? क्योंकि आपको उस जगह के बारे में नॉलेज नहीं है, आपको सिचुएशन के बारे में नॉलेज नहीं है, आपको तुरंत खड़ा कर दिया बोलने के लिए, तो आपका इफेक्ट, आपका प्रभाव लोगों के ऊपर ऐसा नहीं पड़ेगा। जहां भी जा रहे हो, चाहे जॉब के लिए जा रहे हो, चाहे बिजनेस के लिए जा रहे हो, चाहे ऑफिस के लिए, चाहे किसी मीटिंग के लिए जा रहे हो, चाहे किसी लेक्चर देने के लिए जा रहे हो, बस वहां की सिचुएशन को आपको पता होनी चाहिए कि मेरे को वहां जाना और कब क्या बोलना है। सिचुएशन अगर आपको पता होगी ना तो आप अच्छी तरह से बोल पाओगे, अच्छी तरह से अपना इंप्रेशन लोगों के ऊपर छोड़ पाओगे। सेकंड, उचित कपड़े पहने, सही कपड़े पहने। जिस जगह जा रहे हो वहां की सिचुएशन के अनुसार कपड़े पहनना है। यूं नहीं कि आप बिजनेस के लिए मीटिंग के लिए जा रहे हो और हर किसी कपड़े पहन लिए, आप शादी में जा रहे हो तो बिजनेस के कपड़े पहन लिए, आप दोस्तों के साथ में घूम रहे हो तो शादी वाले कपड़े पहन लिए। नो, नेवर। आप जिस जगह जा रहे हो उस जगह उस हिसाब के व्यवस्थित कपड़े आपके होने चाहिए। ध्यान रखना, आप कहीं पे भी जाते हो ना, फर्स्ट बार किसी से मिलते हो ना तो लोग क्या देखते हैं, ऊपर से नीचे आपको देखते हैं, आपका रहन सहन, आपके कपड़े, सब कुछ लोग नोट करते हैं।
अगर आपके कपड़े अच्छे नहीं होंगे, आपका रहन सहन अच्छा नहीं होगा, तो आप लोगों के ऊपर अपना प्रभाव कैसे छोड़ोगे? अपना good impression लोगों के ऊपर कैसे छोड़ोगे? उनके दिलों में अच्छी छाप आप कैसे छोड़ोगे? इसलिए आपके कपड़े व्यवस्थित होने चाहिए। और जिस जगह जा रहे हो, बिजनेस के अनुसार बिजनेस के कपड़े हो, जॉब के अनुसार जॉब के कपड़े हो, और समाज की मीटिंग के लिए समाज जैसे कपड़े हो, शादी में जा रहे हो तो शादी के जैसे अनुकूल कपड़े होने चाहिए। हर जगह के हिसाब से आपके कपड़े होने चाहिए। नहीं जिस जगह जा रहे हो अफलातून बन के जा रहे हो हर किसी, तो आपका इंप्रेशन लोगों के सामने अच्छा नहीं जाएगा, आपकी इमेज गुड इमेज नहीं बनेगी। थर्ड, समय के पाबंद जरूर रहना। जब कोई आपको पहली बार बुला रहा किसी मीटिंग के लिए या जॉब के लिए या कहीं पे भी, तो समय के पाबंद जरूर रहना। यूँ नहीं कि लेट जा रहे हो और वहाँ सब कुछ कोई नहीं इतना चलता है, नहीं चलता है। आपसे ज़्यादा सामने वाले का समय इंपॉर्टेंट है। वो एक थोड़ा सा समय निश्चित करके आपको बुला रहा है, तो ध्यान रखना कि आप अपना टाइम वेस्ट नहीं कर रहे हो, आप सामने वाले का टाइम वेस्ट करो। जब सामने वाले का टाइम वेस्ट होगा ना, तो आपका इंप्रेशन लोगों के सामने अच्छा नहीं जाएगा। क्या कहेंगे, अरे यार कोई नहीं यार, वो टाइम का पंक्चुअल नहीं है यार, वो ऐसे ही टाइम वेस्ट करता रहता है। तो ध्यान रखना, कहीं पे भी हो, good impression आपको रखना है लोगों के ऊपर, समय के पाबंद रहना, चाहे बिजनेस में हो, चाहे जॉब में हो, चाहे समाज की मीटिंग हो, चाहे आपके दोस्तों के बीच में हो, चाहे कहीं पे भी हो, बस टाइम पंक्चुअल जरूर रहना। फोर्थ, आई कॉन्टैक्ट। आप कहीं पे भी जा रहे हो, आई कॉन्टैक्ट जरूर बना कर रखना। आप चार पांच जने बात कर रहे हो, मिल बैठ के बात कर रहे हो, आप ऊपर देख रहे हो, कभी इधर देख रहे हो, कभी उधर देख रहे हो, कभी नीचे देख रहे हो, सामने वाला क्या कह रहा है आपको कोई लेना है देना है, कभी कभी बीच में फ़ोन निकाल के फ़ोन देख रहे हो। तो जब आपका आई कांटेक्ट बोलने वाले से नहीं होगा तो सामने वाला यही देखेगा यार कुछ नहीं, यहाँ तो ये तो सिर्फ टाइम पास करने के लिए आया है, हमारी बातें गौर से नहीं सुन रहा है। आप कहीं पे भी जाओ, कोई भी सिचुएशन हो, कोई भी जगह हो, लेकिन जहां पे भी आप बैठे हो, खड़े हो, आई कांटेक्ट सामने वाले से जरूर बनाए के रखना। आपने आई कांटेक्ट तोड़ा तोड़ा तो लोग क्या सोचेंगे, नहीं कुछ नहीं आ रहा तो टाइम पास कर रहा है। लोगों को इग्नोर मत करना जहां आप जा रहे हो, वरना आपका इंप्रेशन बहुत ही खराब पड़ेगा। ये कहेगा कोई नहीं है तो टाइम पास करने आया है। लोग आपके जाते ही आपकी बुराई शुरू कर देंगे। इसलिए ध्यान रखना, कहीं पे भी जाओ, लोगों से अपना आई कांटेक्ट बराबर रखना और अपनी शारीरिक एक्टिविटी बराबर रखना। फिफ्थ, सिर्फ बोले नहीं सुने भी। आपको किसी डिबेट पर अगर बोलने का मौका मिले, आपको कहीं पे भी कुछ भी मौका मौका मिले, समाज में, दोस्तों के बीच में, बिजनेस मीटिंग में, जॉब में, तो ये नहीं सिर्फ आप ही बोलते जाए, सामने वाले को बोलने का मौका ही नहीं दे। ध्यान रखना, जो सुनता ज़्यादा है ना वो अच्छा नॉलेज अर्न करता है। क्यों? क्योंकि उसे बहुत सारी ऐसी चीज़ें पता नहीं होती है, बहुत सारी बातें पता नहीं होती जो सामने वाले को सुनने से मिलती है। और जब वो बातें आप सुनते हो ना, तब आप अच्छा नॉलेज अर्न करते हो। इसलिए कहीं पे भी जाओ तो बोलना कम, सुनना ज़्यादा, और ऐसा बोलना कि सामने वाला आपके बोलने से मोहित हो जाए, आपसे इफेक्टिव हो जाए, आपका प्रभाव उसके ऊपर पड़े। इसलिए बोलने से ज़्यादा सुनने की ताकत रखना। सिक्स, नॉलेज। अगर आप कहीं पे भी जा रहे हो, जहाँ की जैसी सिचुएशन है, जहाँ आपको जो बोलना है, ध्यान रखना उस जगह का, उस बात का, उस टॉपिक का आपको नॉलेज होना चाहिए। जितना ज़्यादा आपको नॉलेज होगा ना, एक तो आपको बोलने के अंदर से कॉन्फिडेंस आएगा और एक आप अच्छे कॉन्फिडेंस से सामने बोल पाओगे, लोगों के ऊपर अपना अच्छा इंप्रेशन डाल पाओगे। वरना आप जहां जा रहे हो उस जगह की आपको नॉलेज नहीं है, उस जिस टॉपिक पे बात हो रही उस पर आपको नॉलेज नहीं है, तो आप क्या बोलोगे? कुछ नहीं बोलोगे, इधर उधर की बातें करोगे। और जब इधर उधर की बातें करोगे तो लोग तो कुछ नहीं यार, वैसे ही बोलता है, बिना नॉलेज के कुछ बोलता है। शॉर्ट बोलना, सटीक बोलना और नॉलेज के साथ बोलना। जहां पे भी जा रहे हो आपका इंप्रेशन लोगों के साथ सामने ऐसा होगा ना, लोग आपके ऊपर मोहित हो जाएगा, लोग आपके तारीफ करते नहीं थकेंगे, यार क्या नॉलेज वाला बंदा है, क्या नॉलेज रखता है। इसलिए जहां भी जाओ ना, उस जगह का नॉलेज, उस टॉपिक पर नॉलेज जरूर रखना, आप बहुत ही अच्छा इंप्रेशन लोगों के ऊपर डाल पाओगे।